आज हम बनाएंगे एकदम चटपटे सुपर टेस्टी प्याज के मसाले वाले भरवां करेले। बहुत ही टेस्टी करेले बनकर तैयार होते हैं। आप ये रेसिपी से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए हमने यहाँ साढ़े तीन सौ ग्राम करेले लिए हैं। करेलों को हमने अच्छे से धोकर सुखा लिया है। अब हम करेलों के दोनों साइड के किनारे कट कर देंगे और इन्हें हम चाकू की सहायता से छील लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं छीलना है। ये देखिए, इस तरह का चाकू इस्तेमाल कीजिएगा, जो छीलने वाला आता है वो मत लीजिएगा। इस तरह से हम सारे करेले तैयार कर लेंगे। सारे करेलों को हमने छील लिया है और इन छिलकों को एक बार हम साइड में रखते हैं। अब हम करेलों के बीच में से कट लगाएंगे, ये देखिए इस तरह से, और इनके जो बीज हैं हम उन्हें बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से करेला हम खाली कर लेंगे। इसी तरह से हम सारे करेले तैयार करेंगे। आप चाहें तो चम्मच के जो पीछे साइड का हिस्सा है उस साइड से भी हम करेलों के बीज निकाल सकते हैं। हमने करेले के बीज निकाल लिए हैं। मोटे बीज मैंने अलग निकाले थे तो मैं इन्हें इस्तेमाल नहीं करूँगी, बाकी हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम करेलों पर नमक और हल्दी लगा देते हैं। अच्छे से लगा दीजिएगा और इसे हाथों से इस तरह से रब कर दीजिए और करीब एक घंटे के लिए इन्हें रख दीजिए। ज़्यादा देर के लिए रखेंगे तो कड़वाहट अच्छे से निकल जाएगी। इसी तरह से हम बीज और छिलकों पर भी नमक और हल्दी लगाकर रख देंगे। आप यदि कम टाइम के लिए रखेंगे तो उससे थोड़ी सी कड़वाहट रह जाएगी। अच्छे से मिक्स कर दिया है। करेलों को रखे हुए हमें एक घंटा हो गया है। अब हम हाथों से अच्छे से इसे निचोड़ लेंगे तो इसमें जो भी कड़वा पानी है वो बाहर निकाल लेंगे। आप चाहें तो पानी से धो सकते हैं, पर मैं कभी भी करेलों को पानी से नहीं धोती हूँ। इस तरह से ही निचोड़ कर हम निकाल लेते हैं पानी इसका। इसी तरह से हम छिलकों का पानी भी निकाल लेंगे। अच्छे से निचोड़ लीजिएगा। इसमें जो भी पानी निकला है उसे हम फेंक देंगे। अब हम करेलों को स्टीम करेंगे। इसके लिए मैंने एक पतीले में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। उसके ऊपर मैंने जाली रखी है। करेलों को स्टीम करने से उसे बहुत ज़्यादा समय तक नहीं पकाना होता है और मसाला जलने का डर भी नहीं रहता है। हम सारे करेले इसमें रख देंगे और मीडियम फ्लेम पर 15 मिनट के लिए हम इन्हें स्टीम करेंगे। करेले स्टीम होते हैं तब तक हम मसाला तैयार करते हैं। मैंने दो बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है। इसे हम धुआंधार गर्म करके फिर ठंडा करेंगे। जब नॉर्मल टेम्परेचर पर तेल आ जाएगा तब इसमें एक चम्मच जीरा, वन फोर्थ चम्मच हींग डालेंगे और अब हम इसमें ये करेले के छिलके डाल देते हैं और तीन से चार मिनट के लिए हम इन्हें भूनेंगे, जिससे इन छिलकों में जो भी कड़वाहट है वो सारी निकल जाएगी। गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। हमने तीन चार मिनट के लिए छिलकों को भून लिया है। अब मैंने यहाँ पर तीन प्याज को बारीक काट कर लिया है। एक कप के करीब प्याज है। प्याज की मिठास से करेले बहुत टेस्टी लगते हैं। प्याज को हम अच्छे से सॉफ्ट होने तक भुनेंगे, इन्हें बिल्कुल भी ब्राउन नहीं करना है। तो लगभग तीन से चार मिनट का समय लग जाएगा। प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, हमें तीन चार मिनट हो गए हैं इसे भूनते हुए। अब हम इसमें मसाले डाल देते हैं। तो मैं यहाँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। दो चम्मच मैंने यहाँ लाल मिर्च का पाउडर लिया है। दो चम्मच धनिया पाउडर लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर दो से तीन चम्मच दरदरी पीसी हुई सौंफ ली है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। दो चम्मच आमचूर का पाउडर और आधा चम्मच नमक लिया है। नमक कम ही लीजिएगा क्योंकि हमने पहले भी नमक का इस्तेमाल किया है। आमचूर पाउडर अच्छे से डाल दीजिएगा क्योंकि खट्टेपन से कड़वाहट कम होती है। आप आमचूर पाउडर की जगह कच्चे आम का भी इस्तेमाल कर सकते हो। मसालों को मिलाने के बाद हमने इसे दो मिनट के लिए भून लिया है और हमारा मसाला तैयार हो चुका है। इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। इधर करेलों को भी स्टीम होते हुए पंद्रह मिनट हो गए हैं और हमें इन्हें सेवेंटी परसेंट तक पका लेना है। अब हम करेलों को बाहर निकाल लेते हैं और इन्हें ठंडा होने के लिए रख देते हैं। करेले और मसाला दोनों ठंडे हो चुके हैं, तो अब हम करेलों में ये मसाला भर देते हैं। अच्छे से दबा के मसाला भरिएगा, जिससे करेलों को पकाते टाइम मसाला बाहर नहीं आएगा। ये देखिए, इस तरह से पैक कर दीजिए। हमने सारे करेलों को भरकर तैयार कर लिया है। थोड़ा सा मसाला बच गया है जो हम करेलों में ही डाल देंगे। अब हम उसी कढ़ाई में पाँच से छः टेबलस्पून सरसों का तेल लेंगे। करेलों में तेल अच्छे से जाता है। पहले इसे धुआंधार गर्म कर लीजिए, उसके बाद गैस का फ्लेम बंद करके टेम्परेचर कम कीजिए। जब टेम्परेचर कम हो जाए, गैस का फ्लेम ऑन कीजिए, सारे करेले रख दीजिए। गैस का फ्लेम एकदम लो रखिए और पहले हम करेलों को अच्छे से हिला देते हैं ताकि तेल करेलों पर अच्छे से चारों तरफ से लग जाए। इस तरह से हिला दीजिए और अब हम इसे ढक देते हैं लो फ्लेम पर। हर दो मिनट के बाद में हमें इन्हें चेक करना है। दो मिनट हो गए हैं, हम इन्हें पलट देते हैं।
और वापस से इसे ढक देते हैं। इसी तरह से हम करेलों को अच्छे से सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। करेलों को पकाते हुए हमें 15 मिनट हो गए हैं और मैंने इसे 3 से 4 बार बीच में चेक कर लिया था। करेले अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हमने ये बचा हुआ मसाला डाल दिया है। मिक्स करेंगे। मसाला डालने के बाद 2 मिनट और पकाएं और ये देखिए हमारे करेले अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। करेले बिल्कुल तैयार हैं। गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इन्हें सर्व कीजिए। ये करेले बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुए हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये करेले की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।